36 की दुर्ग में आपसी रंजिस के चलते हत्या करने का मामला सामने आया है दरशल वाड 19 के रहने वाले रंजिस्तिंग की घर जाते समय कुछ लोगों ने मार बीट कर बेरहमी से हत्या कर दी थी घटना की जानकारी लगते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है वही में तक के मामा ने बताया कि बीजेपी के महमंतरी लोकेश पांडे से युवक का किसी बात को लेकर द्विवाद हो गया था जिसके बाद उसने गुंडों के साथ मिलकर युवक की हत्या कर दी एक एक बार करके फूरा खतम कर दी उसको खतम करने के बाद सरकारी एस्पिटल के गेट के सामने इसको ठेक दिया गया है और बहुत दर्दनाक मारे हैं अब में को इंसाब चाहिए आप लोग से यही निमेदन है और उनलोग को फासी होना चाहिए जो केम शेत्र में हुई है रात को बारा बजी के लगता जिसमें थाना चामनी में हमारे द्वरा अब है अब है अब है अभी प्रात्मिक जाहत में हथा की जो कारण समय रहा है इसमें आकसी रंजीत है जो दो गुटों के बीच में एक जो ब्लूटक है रंजीत सी यह तीन दोस जो गटना इस्टर कर उपस्टी थे और जो आरूपी पक्षय इसमें तीन लोग का नाम अभ हमला किया गया है